हेलो नमस्कार, welcome to Inculcate Learning. तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे एजेंसीज और इंस्टीट्यूशंस की related to in service teacher education. अब इनको हम जो है तीन लेवल पे पढ़ते हैं, डिस्ट्रिक्ट लेवल, स्टेट लेवल और नेशनल लेवल। अगर हम और ज़्यादा डीप में बात करें तो हम अगर इंटरनेशनल लेवल की बात करें तो इंटरनेशनल लेवल पे भी हम यूनेस्को को जो है वो इंक्लूड कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि यूनेस्को जो है वो भी education के फील्ड में ग्लोबल लेवल पे काम करता है। लेकिन अभी हम बात कर फर्स्ट सबसे पहले बात करते हैं डिस्ट्रिक्ट लेवल की। डिस्ट्रिक्ट लेवल पे एक होता है Sarva Shiksha Abhiyan और दूसरा होता है डाइट्स। Sarva Shiksha Abhiyan जो है वो 6 से 14 साल के बच्चों के लिए एलिमेंट्री education प्रोवाइड करने के लिए 2001 में चलाया गया था। तो वहां से जो है ये डिस्ट्रिक्ट लेवल पे कैसे काम करता है कि ये एलिमेंट्री education और education के फील्ड में जो भी एजुकेशनल बॉडी जो है वो काम करेगी, जो भी ये बॉडी होगी वो क्वालिटी education के बारे में हमेशा बात करेगी। और जब हम क्वालिटी education की बात करते हैं तो automatically in service teacher education उसमें इंक्लूड हो जाती है, क्योंकि टीचर्स की education की क्वालिटी, उनकी जो नॉलेज एनहेंसमेंट है वो जब सही तरीके से होगी तभी हम किसी भी एजुकेशनल प्रोग्राम को जो है सक्सेसफुल करने में हेल्प कर सकते हैं या उसकी सक्सेसफुल होने की उम्मीद रख सकते हैं। तो सब एक है Sarva Shiksha Abhiyan, दूसरी बॉडी है DIET, DIET, जिसकी फुल फॉर्म होगी district institute of education and training. तो DIET जो है वो किसके अंडर काम करेगी? वो SCERT के अंडर काम करती है। यानी SCERT अगर कोई प्लान बनाती हैं या वो कोई टीचर education का प्रोग्राम जो है वो उसका प्लान करती हैं तो उसका इम्प्लीमेंटेशन डिस्ट्रिक्ट लेवल पे कौन करेगा? DIET करेंगी। उसके बाद स्टेट लेवल की जब हम बात करते हैं तो स्टेट लेवल पे एक होता है RMSA और एक होता है SCERT। RMSA भी जो है वो सेकेंडरी education के लिए चलाया गया था, यानी नाइन्थ और टेंथ के बच्चों के एनरोलमेंट के लिए जो है 2009 में ये अभियान चलाया गया। और SCERT जो है वो ऑटोनोमस बॉडी है स्टेट लेवल पे। दूसरा फिर है नेशनल लेवल की अगर हम बात करें तो NUEPA, NCTE, NCERT और UGC, ये जो बॉडीज हैं ये नेशनल लेवल पे काम करती हैं जब टीचर education की बात आती है, क्योंकि ये सारे की सारे भी education से रिलेटेड बॉडीज हैं। उसके बाद अगर हम बात करें कि ये कैसे काम करेंगी, जैसे Sarva Shiksha Abhiyan है उसकी एक गाइडलाइन में स्प्लिट अप मॉडल जो है वो इंक्लूड किया गया है। स्प्लिट अप मॉडल क्या होगा? 6 से 8 दिन का एक प्रोग्राम होगा प्लस 2 दिन का जो है वो क्लासरूम टीचिंग प्रोग्राम होगा। यानी 6 से 8 दिन की जो टीचर education चलेगी वो DIET लेवल पे चलेगी। उसके बाद 2 दिन जो है वो एक्सपीरियंस के लिए कि प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स क्या क्या आ सकती हैं टीचिंग में, वो जो है फिर क्लासरूम के हिसाब से क्लासरूम में चलेगा। तो ये स्प्लिट हो रहा है। कोई भी एक प्रोग्राम है, मान लीजिए 10 दिन का कोई कैंप है टीचर्स के लिए, तो वो 6 से 8 दिन जो है वो DIET में और दो दिन जो है वो क्लासेस में। तो ये स्प्लिट कर दिए हैं हमने दिनों को। तो स्प्लिट करने के बाद वजह से इसको क्या बोलते हैं हम, स्प्लिट अप मॉडल, जो कि Sarva Shiksha Abhiyan की गाइडलाइंस के अंडर दिया गया है। उसके बाद अगर हम बात करें तो ये तीन, ये जो चार जो है वो regional colleges of education, CIET और NIE, NIE यानी कि national institute institute of education, central institute of education educational technology. तो ये जो छह कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट्स हैं वो किसके यूनिट्स हैं, NCERT की। क्योंकि कई बार जो है डायरेक्टली इनडायरेक्टली ये पूछ लिया जाता है कि ये जो बॉडीज हैं वो किससे रिलेटेड है, कि मान लीजिए मैच the following में आपको दे दिया, इधर जो है NCERT है, NUEPA है, और उधर जो है ये क्या दे दिया, CIET, या इनमें से कोई दे दिया, तो ये सारे के सारे किससे रिलेटेड है, NCERT से रिलेटेड है। ये बात हमें ध्यान रखनी चाहिए। दूसरा, अब जो ये इम्प्लीमेंटेशन होगी वो किस तरह से होगी, ये इस बारे में हम डिस्कस कर सकते हैं। तो सबसे पहले होगी जैसे SCERT के अंडर, एक तो हमने स्प्लिट अप मॉडल की बात की Sarva Shiksha Abhiyan के अंडर, दूसरा अगर हम SCERT के अंदर देखें तो उसमें एक्टिविटीज प्रोग्राम, एक्टिविटीज ऑर्गेनाइज करते हैं वो। और जब हम एक्टिविटी बोलते हैं तो उसमें क्या डिफरेंस आ जाता है कि या तो वो इंडिविजुअल लेवल पे हो रही है या फिर वो जो है पांच से कम लोग उसमें टीम अप किए हुए हैं, ग्रुप बनाया हुआ है, तो वो एक्टिविटी में इंक्लूड हुआ, कोई भी काम उनको दिया गया। फिर जो है वर्कशॉप, वर्कशॉप्स जो हैं वो पर्टिकुलर प्रैक्टिकल वर्क से रिलेटेड ज़्यादा होती हैं। जैसे आपने सुना होगा डांस की वर्कशॉप, सिंगिंग की वर्कशॉप, तो वो बकायदा उसमें डांस करवाते हैं आपसे प्रैक्टिस। ये नहीं होगा कि वो आपको education लेवल पे डांस की थियरी पढ़ाने लग जाएं। तो वो वर्कशॉप जब हम बात करते हैं तो वर्कशॉप क्या है कि प्रैक्टिकल लाइफ में यानी क्लासरूम टीचिंग में क्या क्या प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, यानी कि आपको लेसन प्लान करने में कोई दिक्कत आ रही है, करिकुलम से रिलेटेड कोई दिक्कत आ रही है, तो वो सारी की सारी चीज़ें जो है वो वर्कशॉप्स में करवाई जाती हैं, इंक्लूड की जाती हैं। ट्रेनिंग की जब हम बात करते हैं तो जैसे हमें पता है कि डिजिटलाइजेशन जो है वो बहुत रैपिडली इंक्रीज हो रहा है, तो उसकी वजह से क्योंकि टीचर रिक्रूटमेंट तो हमेशा से चलती आई है, तो जो टीचर्स पहले रिक्रूट हुए हैं जिनके टाइम पे कंप्यूटर शायद था भी नहीं, तो उस टाइम के जो टीचर्स हैं उनको भी जो है डिजिटलाइजेशन के बारे में पता हो, उनकी नॉलेज एनहेंसमेंट के लिए, या मान लीजिए कोई कंप्यूटर का ही जो है ट्रेन, कंप्यूटर के लिए ट्रेन करना है तो कुछ एक दो महीने का कोर्स है, तो वो सारी चीज़ें ट्रेनिंग के अंडर आ जाती हैं कि जब वो ट्रेनिंग की बात करते हैं। जब हम वर्ड प्रोग्राम को इंक्लूड करते हैं तो प्रोग्राम वर्ड में एक लॉन्ग टर्म कोर्स जो है उसकी बात हम कर रहे होते हैं। मान लीजिए टीचर्स की रिक्रूटमेंट हुई सेंट्रल लेवल पे, किसी भी टीचर को जो है एक पर्टिकुलर स्टेट जो है मिल गया, उस स्टेट के स्कूल में उसको जो है जॉब मिली और उस स्टेट की लैंग्वेज के बारे में उसको आइडिया नहीं है, तो मान लीजिए उसको लैंग्वेज का पूरा कोर्स करवाना है, तो वो किस में आ गया, प्रोग्राम में। तो ये इस टाइप की एक्टिविटीज, वर्कशॉप, ट्रेनिंग प्रोग्राम्स ये जो है किस करवाई जाती हैं, इन ये जो एजुकेशनल बॉडीज हैं ये ऑर्गेनाइज करती हैं ऐसी ऐसी एक्टिविटीज। अब बात आती है कि ये जो एजेंसीज और इंस्टीट्यूशंस हैं, ये जो आठ इंस्टीट्यूशन यहाँ मैंने लिखे हुए हैं, ये सारे के सारे आपको अलग-अलग सेपरेट वीडियो जो है वो चैनल पे मिल जाएगी, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। So this was all about agencies and institutions of in service teacher education. अगर आपको ये वीडियो informative लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Inculcate Learning को। Thank you so much for watching.